Hi guys, welcome back to new. अगर आप मेडिकल एजुकेशन की वेबसाइट पर जाते हैं W W dot M S C dot G O V dot N P log in करते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र या गूगल पर, तो आपको यहाँ पर दिखता है आ, सूचना मेडिकल सब की है ये सारे। तो आपको यहाँ पर अगर नोटिस सेक्शन में यहाँ डायरेक्ट जाते हैं मेडिकल एजुकेशन पर, तो इस तरह से आपको सबसे पहले जाता ही इस तरह से पहले खुल कर आता है, जो कि ये पीजी का पोस्टपोनमेंट है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पीजी को पोस्टपोन कर दिया गया है थोड़ा। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं तो आपको इंग्लिश में वही चीज़ जो नेपाली में लिखा था उसको इंग्लिश में है। और यहाँ पर एक पॉइंट चेंज किया गया है सिर्फ कि जो फॉरेन के लिए जो अब पहले आधार कार्ड से होता था तो अब पासपोर्ट कंपलसरी कर दिया है। अगर आप पीजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो, तो पासपोर्ट इज़ कंपलसरी है पीजी में। और उसके बाद ये पासपोर्ट पीजी में हुआ है तो आप ये समझ सकते हैं कि यूजी में भी ये पासपोर्ट को कंपलसरी बना सकता है, लेकिन अभी इस पर कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है। उसके बाद आप आते हैं तो ये जो मीन्स एकेडमिक कैलेंडर था मेडिकल एजुकेशन की, एकेडमिक कैलेंडर के अनुसार से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका जो कब कब क्या होने वाला है। तो ये है जो ये मीन्स प्रोग्राम है और ये सीरियल नंबर हो गई। और ये कल मतलब कि जो स्नातक, स्नातक करने मतलब बैचलर लेवल हो गई, स्नातकोत्तर कहने का मतलब कि जो ये पीजी का हो गई, और डीएम एमसीएच कहने का मतलब ये आपका जो हायर लेवल के स्पेशलाइजेशन की प्रोग्राम सब है वो हो गई। तो आपको देख सकते हैं मीन्स क्लासेस रनिंग आप डीएमसीएच के लिए आपको यहाँ पर दिख रहा है आ, कार्तिक मीन्स तेसरो हफ्ता से होने वाला था। तो ये कार्तिक मीन्स सत्रह गते से आ, जो चौदह गते मीन्स फर्स्ट वीक में एक वीक में सात दिन होता है, तो सात प्लस सात चौदह प्लस मीन्स चौदहवा दिन के बाद कभी भी रिजल्ट आ सकता था, कभी भी पब्लिश हो सकता था। तो ये है। उसके बाद आपको यहाँ पर तो इसका जो आप नोटिस देखेंगे मीन्स आप D M M C H का प्रोग्राम मैच करेंगे तो एग्जैक्टली डेट पर गया है, जो भी चीज़ें इसमें मेंशन किया गया उस अनुसार से हुआ है, फॉर्म कब आया है, सब सारी चीज़ें हुआ है। उसी तरह से आप पीजी का देखेंगे, ये पीजी का है तो पीजी का भी सारी चीज़ें ऑलमोस्ट डेट पर जा रहा था, लेकिन अचानक से पोस्टपोन कर दी गई, डेडलाइन को एक्सटेंड कर कर और प्लस एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया गया। तो ये चीज़ें क्यों हुई वो भी बताऊंगा। और सबसे पहले आते हैं यूजी में। तो यूजी में अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पर यूजी की जो मीन्स एप्लीकेशन फॉर्म की नोटिस आने वाली थी वो कार्तिक तेसरो वीक में आने वाले थे। तो देखिए ये, ये जो चार नंबर की पॉइंट है वो यूजी के लिए कार्तिक तेसरो में आने वाला था, ये आठ नंबर की जो कार्तिक तेसरो में आने वाला था। तो ये चीज़ें आपको, तो यूजी को पहले क्लियर करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि आप यूजी कार्तिक तेसरो मीन्स कार्तिक के थर्ड वीक में आने वाले थी, नवंबर की फर्स्ट वीक में आने वाला था। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं D M C M C classes नवंबर की थर्ड वीक में शुरू होना था। जो जो कार्तिक की थर्ड वीक में था क्या हुआ क्या नहीं हुआ वो चीज़ को क्लियरिफाई करना है।
तो आपको मैं पहले सबसे पहले इसको बंद कर कर आपको ले तो ये खुला ही रहने देते हैं। तो नोटिस सेक्शन में आप जाते हैं तो यहाँ पर देखिए इसमें आपको समाचार घोषणा नोटिस में चल जाइए, सूचना में चल जाइए। तो सूचना में जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर डी एम सी एच एच के जो क्लासेस है रनिंग उसके लिए नोटिस आ गया है, लेकिन वहीं पर यूजी का जो फॉर्म है उसके लिए नोटिस नहीं आया है। और इसके साथ साथ जो पीजी का था उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो देखिए डी एम एम सी एच का जो भी काम था फॉर्मेलिटी था सारे पूरा हो गए थे, तो इन लोगों का क्लासेस चल सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर इलेक्शन चलने जा रहा है, मीन्स आपको गत्ते के हिसाब में बोला जाए तो चार गत्ते को इलेक्शन है, मंगसीर चार को, और आपको इंग्लिश डेट में बोला जाए तो नवंबर बीस की करीब में इलेक्शन है। तो इलेक्शन की वजह से जो नेपाल इलेक्शन कमीशन है उसने क्या कहा है कि आप कोई भी वैकेंसी, कोई भी एग्ज़ाम, कोई भी इस तरह की नोटिस वगैरह नहीं निकाल सकते हो। तो इसीलिए मेडिकल एजुकेशन ने ये निकल गया था, तो एग्ज़ाम तो नहीं करा सकता है election of code and conduct के बीच में, तो इसीलिए एम पी जी का जो है उसे पोस्टपोन कर दिया। जहाँ तक इसमें कोई भी ऑफिशियल नहीं लिखा गया है कि मैंने क्यों पोस्टपोन कर रहा हूँ, इसका रीज़न क्या है, कोई भी ऑफिशियल डाटा नहीं है किसी के पास। लेकिन जहाँ तक मैं गेस करता हूँ और जहाँ तक बाकी लोग गेस करते हैं, सारे चीज़ इलेक्शन की वजह से हुआ है। लेकिन मेडिकल एजुकेशन इस पर देना चाहिए था ऑफिशियल नोटिस कि क्यों मैं पोस्टपोन कर रहा हूँ, लेकिन अचानक से कर दी, कोई रीज़न नहीं दिया। उसी तरह से यूजी में जो डिले आ रहा है यूजी के एप्लीकेशन फॉर्म में, वो आप ये समझ सकते हैं कि अब जो इलेक्शन है और इलेक्शन की कोड ऑफ कंडक्ट है जिसके अनुसार आप एग्ज़ाम वगैरह और new vacancy, new form, new application कुछ भी रिलीज़ नहीं कर सकते हो, इसीलिए उसका डिले हो रहा है। लेकिन जहाँ तक मुझे लगे फॉर्म में डिले हो, आ, लेकिन आपको जो एग्ज़ाम है और बाकी करिकुलम है वो मेरे हिसाब से जहाँ तक मैं सोच रहा हूँ उस पर आपको कोई भी अवसर नहीं आएगा, सारे टाइमली होगा। लेकिन देखते हैं मेडिकल एजुकेशन, मैं भी रिसेंटली काठमांडू में आया हूँ, कोशिश करते हैं रीच आउट करने के लिए मेडिकल एजुकेशन के और फाइंड आउट करते हैं कि जे यूजी में क्यों डिले हुआ और क्यों कब उसका फॉर्म आ सकता है और एग्जैक्ट सिनारियो एक्सेप्टेड डेट वगैरह मैं आपको लेकर बताऊंगा। So see you soon in next video, take care, bye bye, have a good day. और जहाँ तक अंदाज़ा लगाया जाए यूजी का जो फॉर्म है नवंबर बीस के करीब में मीन्स इलेक्शन की बाद ही आएगा। हाँ, ये पर्सनल गेस है। और इसके बाद आपको एक बात बताया जाए कि जो इलेक्शन ख़त्म होते ही आपको बहुत सारा नोटिस वगैरह देखने को मिलेगा और बहुत सारा अपडेट है, लेकिन एग्जाम वगैरह में कोई भी चेंजेस होने की संभावना नहीं दिख रहा है। So see you soon with official update from medical education website.